हेलो दोस्तों नमस्कार। जितने भी EPS 95 pension धारक हैं, आप सबका हमारे नए वीडियो में स्वागत है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि हिम्मतनगर में ये गुजरात में दिनांक 24/12/2022 को एक बहुत बड़ा विशाल संपे जो सम्मेलन था वो सफलतापूर्वक संपन्न हो चुका है, जिसमें विविध संगठनों के वरिष्ठ नेताओं सहित हजारों EPS 95 पेंशनर्स की उपस्थिति रही है। हजारों की संख्या में EPS 95 pension धारक वहां पे मौजूद रहे हैं। मैं आपको बता दूं कि गुजरात प्रांत के अध्यक्ष श्री आर सी पटेल, प्रांतीय महासचिव श्री बी के चौहान सहित गुजरात प्रांत के वरिष्ठ नेताओं की भी उपस्थिति वहां पे रही है। आगे मैं आपको बता दूं कि मातृशक्ति की भी सैकड़ों की संख्या में उपस्थिति वहां पे रही है। जो समाचार था वो मैं थोड़ा विस्तार से बताने की कोशिश करता हूं, आप लोग थोड़ा सा समझिएगा इसको कि जो राष्ट्रीय संघर्ष समिति है एनएसी की टीम, उनकी जो प्रमुख चार सूत्री मांग मांग है, उन मांगों को लेके यह मीटिंग किया गया था। मीटिंग में सबसे पहले दीप प्रज्वलन कर करते हुए सम्मेलन की शुरुआत किए। सम्मेलन के मुख्य आयोजक माननीय डॉक्टर आर एस पटेल जी ने किया और अपना भाषण भी दिया। मैं आपको बता दूं कि विभिन्न संगठनों के मानवरों द्वारा एनएसी की चार सूत्री मांगों का समर्थन, मार्गदर्शन व एनएसी को सभी प्रकार के सहयोग का ठोस आश्वासन दिया। माननीय सांसद श्री दिलीप सिंह जी राठौर व श्रीमती रामबीराबेन बारा जी का EPS 95 पेंशनर्स को विशेष उद्बोधन, पेंशनर्स की मांग का किया गया समर्थन व दिया सभी प्रकार से मदद करने का ठोस वचन। मुख्य मार्गदर्शक राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय कमांडर अशोक राव जी ने अपने अभ्यासपूर्ण भाषण में वर्तमान स्थिति में पेंशनर्स को अवगत कराया व माननीय सांसद श्रीमती हेमा मालिनी जी की अगुवाई में माननीय प्रधानमंत्री जी के द्वारा दिए गए आश्वासन को पूर्ण करने का निवेदन इस सम्मेलन के माध्यम से किया। साथ ही उन्होंने सीडब्ल्यूसी द्वारा बंगलोर मीटिंग के लिए गए निर्णय की विस्तार सहित जानकारी देते हुए सभी से तीन सूत्री आंदोलन के लिए तैयार रहने की अपील की, जिसका सभागृह ने जोरदार समर्थन करते हुए प्रतिसाद किया। पश्चिम भारत के संगठन सचिव श्री सुभाष पोखरकर, महिला फ्रंट की पश्चिम भारत की संगठन सचिव सौ सविता नारखेड़े, उत्तर महाराष्ट्र के अध्यक्ष श्री डी के अन्ना जाधव, छत्तीसगढ़, इस प्रकार के सभी नेताएं वहाँ पे उपस्थित रहे।
कार्यक्रम के अध्यक्ष माननीय श्री सामल भाई पटेल जी ने अपने अध्यक्षीय भाषण में एनएसी के कार्यों की प्रशंसा की व सभी प्रकार से सहयोग करने का ठोस आश्वासन दिया। कार्यक्रम का सूत्र संचालन वरिष्ठ नेता व कार्यक्रम के मुख्य आयोजक doctor Shri R S Patel ji ने किया व कार्यक्रम के सफल आयोजन हेतु सहयोग करने वाले सभी सहयोगियों के प्रति आभार व्यक्त किया। माननीय श्री आर सी पटेल प्रांतीय अध्यक्ष, श्री बी के चौहान प्रांतीय सचिव, सम्मेलन के मुख्य आयोजक श्री आर एस पटेल, सह आयोजक सर्वश्री मधुकर एस खामर, सब गुजरात टीम को सत सत नमन। दोस्तों, कुछ तस्वीरें भी हैं, आइए उन तस्वीरों को भी हम देख लेते हैं जो यहाँ पे देख सकते हैं। भारी मात्रा में जो EPS 95 pension धारक हैं वहाँ पे उपस्थित हुए थे और पूर्ण रूप से सहयोग किए हैं। तो जो EPS 95 pension धारक हैं उनकी pension में वृद्धि को लेके एक कदम और आगे पहुँचा जा गया है। EPS 95 pension धारकों की pension संबंधी समस्या को काफ़ी बारीकी के साथ में EPS 95 pension धारक के कार्यकर्ता और माननीय कमांडर अशोक रावत जी समझ चुके हैं। EPS 95 pension धारकों को जल्द ही उनकी बढ़ी हुई pension की राशि मुहैया कराई जाएगी, इस प्रकार की बातें जो तो सामने आ रही हैं। लेकिन देखना यह है कि क्या सरकार इसी सत्र में EPS 95 pension धारकों को उनका pension का राशि दे पाती है या नहीं। और भी बहुत सारी बातें हैं, बहुत सारी तस्वीर भी है जो EPS 95 pension धारकों के pension वृद्धि के संबंध में है, उसे भी हम आपको दिखाएंगे अगले वीडियो में। फिलहाल ये वीडियो काफ़ी लंबा भी हो चुका है और काफ़ी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण बातें भी इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों के बीच में रखा हूँ। फिलहाल दोस्तों, आप लोगों का क्या विचार है, आप लोगों का क्या राय है, ये आप हमें कमेंट कर ज़रूर बताइएगा।
अशोक राउत पूरी टीम जिंदाबाद।
अभी के लिए बस इतना ही है दोस्तों, मिलते हैं किसी नए वीडियो में और नए अपडेट में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।